Hello everyone, welcome back to my channel. मैं हूं Priya Khandelwal. कैसे हैं आप लोग सब? आज मैं आपको सिखाऊंगी कि थेपले कैसे बनाते हैं। ये जो थेपले हैं ये बहुत लंबे टाइम तक चलेंगे, एकदम सॉफ्ट बनेंगे। देखिए कितने आसानी से आप इन्हें रोल कर सकते हैं। आप अगर कहीं भी ट्रैवल करें तो ये थेपले आप ज़रूर ले जाएं बना के। और इसके साथ मैं बनाऊंगी टमाटर की चटनी। तो इस वीडियो के एंड तक मैं आपको बताऊंगी कैसे एकदम परफेक्ट softmethepla बनेंगे और साथ में एकदम खट्टी मीठी टमाटर की चटनी। तो आज हम एकदम अलग तरीके से थेपले बनाएंगे। इसे बनाना बहुत आसान है। आप वीडियो एंड तक देखें, आपको स्टेप बाय स्टेप ये पूरी वीडियो में समझ में आएगा कैसे एकदम परफेक्ट थेपले बना सकते हैं आप, जो बहुत लंबे टाइम तक चलेंगे। सबसे पहले हम लेंगे 300 ग्राम मेथी, जिसको मैंने धो लिया है। आप इसे ऐसे एक चलनी में रखें और सारा पानी निकाल लें। ध्यान रखें जब भी आप मेथी लें उसे पहले धो लें, उसे हम बारीक बारीक काट लेंगे। आप इसे 6 से 7 बार पानी से धोएं ताकि इसमें कोई भी मिट्टी हो तो वो आसानी से निकल जाए। फिर आप एक मिक्सर जार में 2 हरी मिर्ची, जिसको मैंने बारीक काट लिया है, और 1 इंच अदरक का टुकड़ा लें और उसे हम पीस लेंगे एकदम महीन। ध्यान रखें अगर आप थेपले में सौंफ डालना चाहते हैं तो आप इस स्टेज में सौंफ डाल सकते हैं। मैं स्किप कर रही हूँ सौंफ को। इसे आप ऐसे हरी मिर्ची और अदरक का पेस्ट बना लें, चाहे तो लहसुन भी डाल लें। फिर हमने यहाँ लिया है 2 कप आटा। आप कोई सी भी ऐसी कटोरी से या फिर कप से मेजर करके 2 कप आटा ले सकते हैं। इसके बाद हम यहाँ पे लेंगे आधा कप बेसन और आधा कप मक्की का आटा। अगर आपके पास मक्की का आटा नहीं है तो आप सिर्फ बेसन भी डाल सकते हैं। आप मोटा या बारीक बेसन कोई सा भी यूज़ कर सकते हैं। फिर आप लें आधा कप मक्के का आटा। मैंने यहाँ सफ़ेद मक्के का आटा लिया है। अब इसमें हम बारीक कटी हुई मेथी डालेंगे। यहाँ पे 250 से 300 ग्राम आप मेथी ले लें। फिर इसमें हम डालेंगे बारीक कटा हुआ धनिया 2 से 3 चम्मच। इसे भी मैंने धो के काट लिया है बारीक। अब आप यहाँ पे लें 1 छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर। अगर आप हरी मिर्च ज़्यादा डालते हैं तो आप लाल मिर्च थोड़ी कम भी डाल सकते हैं, या अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हैं तो लाल मिर्च थोड़ी स्किप कर दें। फिर हम डालेंगे हरी मिर्ची और अदरक का पेस्ट। आप चाहें तो यहाँ पे लहसुन भी पीस सकते हैं इसकी के साथ। और जैसे मैंने आपको बताया था, अगर आप चाहें सौंफ तो सौंफ को भी पीस के डालें। अगर आप अक्खी सौंफ डालेंगे तो थेपले फट सकते हैं बहुत आसानी से। फिर आप डालें हल्दी पाउडर 1/4 छोटी चम्मच। ध्यान रखें आप जब थेपले बनाएं तो आपको सारे इंग्रेडिएंट्स एकदम फ्रेश यूज़ करने हैं, तभी इसका टेस्ट एकदम बेस्ट आता है। मेथी तो आजकल 365 दिन मिलती है, तो आप ज़रूर यूज़ करें। फिर हम डालेंगे हींग 1 चुटकी। हींग का बहुत स्ट्रॉन्ग फ्लेवर होता है तो आप थोड़ा कम ही डालें। फिर आप डालें 1 चम्मच तिल्ली। ध्यान रखें मैंने यहाँ पे सफ़ेद तिल को रोस्ट करके रखा हुआ था, उसी को डाला है, ये ऑप्शनल है। नमक डालें आप स्वाद अनुसार।
फिर हम डालेंगे तेल। मैंने यहाँ पे दो से तीन चम्मच तेल यूज़ किया है। जो ये तेल है, मैं यहाँ पे पुष्टि घानी ब्रांड का यूज़ कर रही हूँ। ये पुष्टि घानी का, कच्ची घानी का तेल है। ये मूंगफली का तेल है, एकदम प्योर, इसमें कोई भी प्रिजर्वेटिव्स नहीं है। ये बिल्कुल केमिकल फ्री है और ये आपकी हेल्थ के लिए बहुत अच्छा है, क्योंकि कच्ची घानी तेल आपको यूज़ करना चाहिए आपके खाने में हमेशा। तो मैं हमेशा इसी ब्रांड से बुलाती हूँ। अगर आप ये ऑयल ऑर्डर करना चाहते हैं तो जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है, आप वहाँ से इसे ऑर्डर कर सकते हैं। कच्ची घानी का जो तेल है ये हंड्रेड परसेंट केमिकल फ्री है और प्योर मूंगफली से बनाया हुआ है। आप ज़रूर ट्राई करें। फिर हम यहाँ पे लेंगे दो से तीन चम्मच तेल। जब भी आप तेल यूज़ करते हैं पराठे या थेपले में तो इससे आपके थेपले बहुत सॉफ्ट, एकदम मॉइस्ट बनते हैं अंदर से और बहुत लंबे टाइम तक टिकते हैं। इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ध्यान रखें, यूजुअली लोग थेपले में दही का उपयोग करते हैं। आज हम बिना दही के बनाएंगे ये थेपले, तो आपको आगे मालूम पड़ेगा मेरा सीक्रेट इंग्रेडिएंट क्या है। ये थेपले बनाने की रेसिपी मैंने मेरी मम्मा से सीखी है। मम्मी का एक सीक्रेट इंग्रेडिएंट है जो हम यूज़ करेंगे दही की जगह। यूजुअली जब दही यूज़ होता है तो उसकी जगह हम कैसे बिना दही के दूध से थेपले बना सकते हैं। जी हाँ, आप आधा ग्लास दूध ले लें, उसे हम डालेंगे थेपले के आटे में। जब भी आप थेपले में दूध यूज़ करते हैं तो इससे थेपले एकदम नरम बनते हैं और बहुत मॉइस्ट रहते हैं, बिल्कुल भी ड्राई नहीं होते हैं। इससे हम आटा गूंथेंगे। आप चाहें तो इस स्टेज में दूध की जगह पानी से भी आटा गूंथ सकते हैं। मैं आगे पानी यूज़ करूंगी भी। अच्छे से मिक्स करें। एक और बात का आप ध्यान रखें, जब भी आप मेथी लेते हैं तो मेथी थोड़ा पानी छोड़ती है, तो अगर आप एकदम नरम आटा लगाएंगे तो जब उसे आप गलाएंगे तो वो और गीला हो जाएगा। इसलिए जब भी आप आटे को रेस्ट दें तो थोड़ा सा कड़क आटा गूंथ के रखें। हम थोड़ा थोड़ा करके पानी डालेंगे इसमें और थोड़ा सा सख्त आटा या कड़क आटा गूंथेंगे। आप ऐसे पाँच से छः मिनट के लिए इसे और नीड कर लें। जितना आप इसे नीड करेंगे उतने अच्छे हमारे थेपले बनेंगे। इतने आटे से आप बीस से पच्चीस थेपले या पाँच से छः जनों के लिए थेपले आराम से बना सकते हैं। अगर आप कहीं ट्रैवल कर रहे हैं और ये थेपले ले जाना चाहते हैं तो इसे आप एक एयर टाइट कंटेनर में स्टोर करके रखें। ये सात से आठ दिन तक ख़राब नहीं होते हैं। इसे हम ढक के रखेंगे आधे घंटे के लिए। तब तक हम बनाएंगे टमाटर की चटनी। जो टमाटर की चटनी है उसके लिए मैं यहाँ देसी टमाटर यूज़ कर रही हूँ, जो थोड़े से खट्टे होते हैं। ये ऐसे थोड़े से गोल होते हैं शेप में और एकदम खट्टे होते हैं, एकदम प्लम होते हैं। जो हमें नॉर्मली टमाटर मिलते हैं, ये टमाटर थोड़े से कम खट्टे होते हैं, इसलिए आप इसके हिसाब से शक्कर डालें। बट मेरे वाले जो टमाटर हैं वो थोड़े ज़्यादा खट्टे हैं, इसलिए मैं आज थोड़ी शक्कर ज़्यादा डालूंगी चटनी में, जैसे मैं आपको आगे बताऊंगी।
जो ये देसी टमाटर होते हैं, इससे बहुत अच्छी बनती है टमाटर की चटनी। सबसे पहले आप टमाटर को ऐसे ऊपर से इसका जो क्राउन वाला हिस्सा होता है वो निकाल लें। अब आप इसे रफली चॉप कर लें। आप इसे एकदम बारीक करके काट लें। अगर आपको उसकी चटनी बनानी है तो। अगर आप इसे टमाटर की सब्जी से यूज़ करना चाहते हैं तो थोड़े से बड़े पीसेस कट करें इसके। ऐसे आप सारे टमाटर काट के रख लें। हमारे घर पे हरे टमाटर की चटनी भी बहुत अच्छी बनती है। अगर आप उसकी रेसिपी देखना चाहते हैं, आप मुझे कमेंट्स में बताएं। सबसे पहले हम एक कढ़ाई लेंगे, इसमें हम डालेंगे 2 चम्मच पुष्टि घानी का तेल। ये पुष्टि घानी का कच्ची घानी मूंगफली तेल मैं यूज़ कर रही हूँ इस रेसिपी में। इनका जो तिल्ली का तेल आता है आप उसे भी यूज़ कर सकते हैं, बहुत अच्छा आता है वो भी। फिर हम एक चौथाई चम्मच राई के दाने डालेंगे, एक चौथाई चम्मच आप जीरा डालें, थोड़ी सी हम हींग डालेंगे 1 चुटकी। जो हींग है उसका फ्लेवर बहुत अच्छा आता है टमाटर की चटनी में, तो आप बिल्कुल भी स्किप ना करें। जब ये थोड़ा सा कड़कने लग जाए तब आप इसमें डालें 2 हरी मिर्ची, जिसको मैंने बारीक काट लिया है। अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हैं तो आप स्किप भी कर सकते हैं। और हम लेंगे 5 से 6 लहसुन की कलियां, जिसको आपने बारीक काट लिया है, और उसे डालें। लहसुन ऑप्शनल है, आप चाहें तो स्किप कर सकते हैं। इसे हम अच्छे से भुनेंगे एकदम मीडियम आंच पर। 2 से 3 मिनट भुनने के बाद इसमें डालेंगे 1 इंच अदरक का टुकड़ा, जिसे मैंने बारीक पीस लिया है। इसे भी भुने अच्छे से। इसके बाद हम डालेंगे टमाटर। यहाँ मैंने 5 से 6 लाल टमाटर लिए हैं, इसे आप बारीक चॉप कर लें। जब आप देसी टमाटर यूज़ करते हैं तो इसमें बहुत सारा पानी होता है, तो इससे चटनी एकदम मशी और एकदम सॉफ्ट बनती है। अच्छे से मिक्स करें। फिर हम इसमें डालेंगे एकदम बेसिक मसाले। सबसे पहले आप लें 1 चम्मच लाल मिर्च पाउडर। मैं इसे एकदम चटपटा बना रही हूँ, इसलिए मैं लाल मिर्च ज़्यादा यूज़ कर रही हूँ। आप चाहें तो थोड़ा सा कम भी कर सकते हैं अपने स्वाद के हिसाब से। आप टमाटर की चटनी को उसी दिन कंज्यूम करें, नहीं तो ये ख़राब हो जाती है। इसके बाद आप डालेंगे आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर। फिर इसे एकदम चटपटा बनाने के लिए आप गरम मसाला भी डाल सकते हैं, मैं वो स्किप कर रही हूँ। मैं यहाँ पे डालूंगी 1 चम्मच सूखे धनिए का पाउडर। जो एकदम बेसिक मसाले होते हैं उससे इतनी स्वादिष्ट टमाटर की चटनी बनती है। अगर आपके घर पे कभी कोई भी सब्जी नहीं है बनाने के लिए तो आप ज़रूर ये टमाटर की सब्जी ट्राई करें और बहुत अच्छी लगेगी आपको। फिर हम डालेंगे नमक स्वाद अनुसार। अच्छे से मिक्स करें। जब भी आप टमाटर की सब्जी में या चटनी में नमक डालेंगे तो टमाटर पानी छोड़ देते हैं, तो इसे हमें कुक करना है लंबे टाइम के लिए। अगर आप इसे एकदम मशी और सॉफ्ट बनाना चाहते हैं तो इसे एकदम ढक के पकाएं। कुक होने दें 5 से 10 मिनट के लिए लो फ्लेम पे। 10 से 12 मिनट बाद आपके टमाटर एकदम पक जाएंगे, सॉफ्ट हो जाएंगे। इसमें हम डालेंगे 1 से 2 चम्मच शक्कर। चटनी को खट्टा मीठा बनाने के लिए बहुत ज़रूरी है। फिर हम डालेंगे 2 से 3 बड़े चम्मच धनिया, जिसको मैंने बारीक काट लिया है। इसको अच्छे से मिक्स करें। धनिया जब भी आप डालते हैं चटनी में तो बहुत फ्रेश फ्लेवर आता है। फिर टमाटर की चटनी एकदम तैयार है। इसकी कंसिस्टेंसी कुछ इस तरह होनी चाहिए। इसे हम ठंडा करके अब साइड में रख देंगे।
देखिए एकदम परफेक्ट बने हैं टमाटर की सब्ज़ी या चटनी, आप जो भी कह सकते हैं। अब हम जाते हैं हमारे आटे की तरफ। अब आप प्लेट निकालें। ये आटे को हम नीड करेंगे। आप इसमें 1 चम्मच तेल डाल के इसे वापस से नीड करें। 2 से 5 मिनट के लिए इसे अच्छे से गूँथें। आपका जो डो है ये एकदम सॉफ्ट हो गया है क्योंकि इसे हमने रेस्ट दी थी आधे घंटे के लिए। अगर आपके पास आधे घंटे जितना टाइम नहीं है तो आप 10 से 15 मिनट के लिए भी रेस्ट दे सकते हैं। अब आप ऐसे आटे को साइड में रखें। आप एक तरफ ले लें थोड़ा सा सूखा आटा और हम ऐसे आटे से थोड़े से बड़े-बड़े पेड़े बना लेंगे। आप मीडियम साइज़ के पेड़े ले लें, इसे सूखे आटे में रोल करें। हमें जैसे रोटियां बेलते हैं वैसे बेलना है इसे, एकदम पतला और थोड़ा सा साइज़ में बड़ा। जो थेपले होते हैं वो मेथी के पराठे से थोड़े डिफरेंट होते हैं। मेथी के पराठे में हम लेयर डालते हैं अंदर, उसे 2-3 बार फोल्ड करते हैं, बट थेपले में हम सिर्फ एक बार इसे रोटी ऐसे बेलेंगे पतला पतला। अगर आप इसे बेल नहीं पा रहे हैं तो आप अपनी मम्मी की या भाई या बहन की भी हेल्प ले सकते हैं। इसे ऐसे बेल के हम एक प्लेट पर रख देंगे साइड में, और आप 8-10 ऐसे थेपले पहले बेल लें और एक प्लेट में इकट्ठा कर लें। उसके बाद हम इन्हें एक साथ सेकेंगे। इनकी थिकनेस एकदम पतली होनी चाहिए, इस बात का आप ज़रूर ध्यान रखें। देखिए कितने पतले होने चाहिए ये। इसे ऐसे एक प्लेट में आप निकाल लें। अब आप एक तवा लें, इसे आप मीडियम हीट पे रखें, थोड़ी सी आंच मद्धी करें और जो थेपला है इसे आप तवे पे डाल लें। मैंने यहाँ 5 से 6 थेपले पहले से बना रखे हैं। जब ये एक तरफ से सिक जाए तब इसे हम पलट लेंगे। आप इसे दोनों तरफ से अच्छे से सेक लें। दोनों तरफ थोड़ा थोड़ा ऑयल लगा के इसे ऐसे पलट के सेकें। इसे और सॉफ्ट बनाने के लिए आप बिल्कुल भी इसे दबाएं नहीं, जैसे हम पराठे को दबा के सेकते हैं। आपके थेपले एकदम सॉफ्ट बन के तैयार हो जाएंगे। मैंने यहाँ सारे थेपले बना के एक प्लेट में रख लिए हैं। इससे जब सेकना है वो बहुत आसान हो जाता है थेपलों का। इसे पलटें। हम बहुत कम तेल में थेपले सेकेंगे। आप दोनों तरफ थोड़ा थोड़ा तेल लगाएं और इसे एकदम पलट पलट के सेकें। हमें थेपलों को तब तक सेकना है जब तक इस पर ऐसे ब्राउन गोल्डन स्पॉट्स आ जाएं। आप सभी थेपलों को ऐसे सेक के तैयार कर लें। इन्हें सर्व करें टमाटर की चटनी के साथ, नींबू मिर्ची के साथ और हरी चटनी के साथ। आप चाहें तो मिर्ची का जो छुंदा है उसके साथ भी सर्व कर सकते हैं। इसकी रेसिपी मैं आपके साथ ऑलरेडी शेयर कर चुकी हूँ, जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है। आप एकदम सॉफ्ट और लंबे टाइम तक चलने वाले थेपले ज़रूर बनाएं। और अगर आपको ये रेसिपी पसंद आती है तो लाइक करें, कमेंट करें और अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर भी करें। अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को, उसी के पास में जो बेल आइकन है उसे भी क्लिक करें ताकि आपको नोटिफिकेशन आए मेरी वीडियोस की सबसे पहले। अगर आप ये थेपले की रेसिपी ट्राई करते हैं तो इसकी फ़ोटोज़ आप मुझे इंस्टाग्राम और फेसबुक पर भेज सकते हैं। दोनों की जो लिंक्स हैं वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है। मैं फिर लौटूंगी एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए stay safe and stay healthy.